हे गाइस, कैसे हो आप लोग? मैं Rishabh आपका स्वागत करता हूँ मेरे channel knowledge booster with Rishabh में। तो आज हम लोग जानेंगे first week of July means one to seven July के current affairs के बारे में। If you are new to my channel then please hit the subscribe button, और साथ ही साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगेगी तो प्लीज़ लाइक करिएगा और जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ share करना ना भूलें। सो, बिना कोई समय को वेस्ट किए हुए हम लोग आगे बढ़ते हैं हमारे क्वेश्चंस की तरफ। तो पहला क्वेश्चन क्या है हमारा, इंडिया के यंगेस्ट मेंबर कौन से एम्पायर जो हैं इंडिया के, वो यंगेस्ट मेंबर बन चुके हैं आईसीसी के इलाइट पैनल ऑफ एम्पायर्स के। इलाइट पैनल ऑफ एम्पायर्स होता है आईसीसी द्वारा, उनके यंगेस्ट मेंबर कौन बन गए हैं? तो इसका आंसर है option number D, Nitin Menon. तो नितिन मेनन जो हैं वो मात्र 36 साल की उम्र में, 36 इयर्स ऑफ एज है उनका, और वो यंगेस्ट मेंबर बन चुके हैं आपको आईसीसी के इलाइट पैनल ऑफ एम्पायर्स में। वो नाइजल लॉन्ग को रिप्लेस करें। नाइजल लॉन्ग जो है वो इंग्लैंड के हैं और 2020-2021 सेशन में जिनका उनका, अ, नियुक्ति होगा। और साथ ही साथ ये जो है इंडिया के तीसरे ऐसे एम्पायर बनेंगे जो आईसीसी के, अ, इलाइट पैनल में जुड़ने वाले हैं। तो पहले उसे, इनसे पहले थे श्रीनिवास वेंकट राघवन और सुंदरम रवि। तो ये लोग इनसे पहले इलाइट पैनल ऑफ एम्पायर्स में जुड़े हुए हैं, लेकिन अब नितिन मेनन जो हैं वो इंडिया के वो सबसे यंगेस्ट मेंबर भी बन चुके हैं ICC elite panel of umpires के। Okay, so moving to our next question, कौन सा स्टेट जो है 49 एमएसएमईज के लिए जो कि लैंड अलॉट करेगा, जो कि इंडिया का पहला मैरीटाइम क्लस्टर होगा? तो वो स्टेट जो है वो आपको है option number A, Goa. Goa जो है वो उनके चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत जो हैं उन्होंने ऑलमोस्ट 14,380 स्क्वायर किलोमीटर्स का लैंड दिया है इस फैसिलिटी को सेटअप करने के लिए। MSMEs that is micro small and medium enterprises units को, जो कि इंडिया का पहला मैरीटाइम क्लस्टर होगा। ओके, तो वो कंस्ट्रक्शन किसके हैं? गोवा के। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अभी 2020 में कॉमनवेल्थ शॉर्ट स्टोरी प्राइज, ठीक है, कॉमनवेल्थ का शॉर्ट स्टोरी प्राइज जो उनके story the great Indian tea and snakes, ये इनके लिए उन्हें शॉर्ट स्टोरी अवार्ड मिला है कॉमनवेल्थ की तरफ से, तो वो कौन है? तो इसका आंसर है आपको option number C, Kritika Pandey. तो कृतिका पांडे को द ग्रेट इंडियन टी और स्नेक्स के लिए कॉमनवेल्थ के द्वारा शॉर्ट स्टोरी अवार्ड मिला है, ठीक है। और इस अवार्ड को प्रेजेंट किया था घानियन राइटर और एडिटर नी एक्वई पार्केज ने। ओके, बाकी इन्फॉर्मेशन आप pdf में डाउनलोड कर लीजिएगा, आप अच्छे से वहाँ से आप उसे देख सकते हो।
Okay, which institute has developed a virtual classroom aid mobile master ji? अच्छा, एक इंस्टीट्यूट ने अभी एक वर्चुअल क्लासरूम एड बनाया है जिसका नाम है मोबाइल मास्टर जी। तो वो कौन सा है? आईआईटी कानपुर है, भुवनेश्वर है, आईआईटी मंडी या आईआईटी मीन्स आईआईएस है। ओके, तो इसका आंसर है option number A, that is IIT Kanpur. Mobile master ji नाम का एक वर्चुअल क्लासरूम एड जो जिनसे द्वारा टीचर्स और स्टूडेंट को काफ़ी हेल्प होगा और साथ ही साथ अपना स्टूडेंट जो अपना वीडियो भी रिकॉर्ड कर सकेंगे या टीचर्स अपना वीडियो रिकॉर्ड करके स्टूडेंट्स को भेज सकेंगे इससे। तो ये आपको आईआईटी कानपुर के द्वारा एक इनिशिएटिव लिया गया है वर्चुअल क्लासरूम को मदद करने के लिए in the Covid pandemic. Okay, so अगला है एडवर्ड फिली। एडवर्ड फिली जो है वो किस कंट्री के प्राइम मिनिस्टर थे जिन्होंने रिज़ाइन किया है कुछ गवर्नमेंट इशूज़ के कारण? ओके, तो इसका आंसर है ये है फ्रांस के थे। एडवर्ड फिली जो थे, फिलिप जो थे, वो फ्रांस के आपको प्राइम मिनिस्टर जिन, जिनको उन वहाँ के प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रोन के द्वारा एक न्यू चैप्टर, क्योंकि फ्रांस का इकोनॉमी अब सब जानते हो कोविड नाइन्टीन के द्वारा, कोविड नाइन्टीन के तहत अभी अ, पूरे वर्ल्ड का इकोनॉमी जो है वो क्राइसिस पे चल रहा है, इकोनॉमी का क्राइसिस हो चुका है। तो उनको बूस्ट करने के लिए उन्होंने एक नया प्लान किया है फ्रांस के प्रेसिडेंट ने, इमैनुअल मैक्रोन ने, और उनको इस्तीफ़ा देने को कहा गया था एडवर्ड फिलिपी को। और जीन कैस्टेक्स जो हैं, जीन कैस्टेक्स को नया प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट किया गया है, okay, by the French president Emmanuel Macron. Okay, इससे पहले मैं आपको बता दिया एडवर्ड फिली जो थे वो अपने जगह पे रिजाइन किए थे। Okay, so next question, who has won the Russian electorate and will become president until 2036? तो 2036 तक अभी न्यू रशियन पार्लियामेंट में न्यू बिल पास हुआ है और उसके अनुसार जो वहाँ के, वहाँ के इलेक्टोरेट थे उनके अनुसार अब प्रेसिडेंट जो रहेंगे वो 2036 तक रहेंगे। वो कौन रहेंगे? वहाँ के present president Vladimir Putin. Vladimir Putin को लगभग 77.9% रशियन इलेक्टोरेट वोट किया था कि पुतिन का जो पावर है अब वो 2036 तक रहेंगे अंटिल द एज ऑफ 83। उनका एज अब 83 हो जाएगा और वो 2036 में होगा। जो उनका करंट जो टर्म अभी चल रहा है वो 2024 में एंड हो जाएगा। लेकिन अभी जो न्यू कॉन्स्टिट्यूशन का अमेंडमेंट हुआ है उसके अनुसार जो, अ, जर्मनी, जो रसिया के आपको प्रेसिडेंट है वो अभी 2036 तक व्लादिमीर पुतिन बने रहेंगे। Okay, so moving to our next question, Dharmachakra day. Dharmachakra day जो है वो इंटरनेशनल बुद्धिस्ट कॉन्फेडरेशन के द्वारा मनाया गया है, वो किस दिन मनाया जाता है? तो इसका आंसर है option number one, that is option number A, fourth July. ठीक है, तो ये आईबीसी के द्वारा, इंटरनेशनल बुद्धिस्ट कॉन्फेडरेशन के द्वारा धर्म चक्र डे मनाया जाता है और इन इसके अनुसार 4 जुलाई को ही ये डे मनाया जाता है बुद्धा के फर्स्ट सरमन, जब बुद्धा ने अपना पहला उपदेश दिया था, अपने पांच प्रिंसिपल्स को कहाँ पे दिया था? डियर पार्क में दिया था, ठीक है, डियर पार्क जो कि अभी present day Sarnath Varanasi UP में है। तो ये क्वेश्चन आपको हिस्ट्री का बनता है कि कहाँ पे बुद्धा ने पहला अपना सरमन दिया था, वो थे वो था जगह का नाम था डियर पार्क जो अभी सारनाथ में है। ओके, तो ये जो है डे मनाया जाता है गुरु पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है आपको 4 जुलाई। सो that is why ये धर्मचक्र डे जो है इस दिन मनाया गया है इंटरनेशनल बुद्धिस्ट कॉन्फेडरेशन के द्वारा। Okay, so moving to next question, who launch the Atmanirbhar Bharat innovation challenge for Indian tech entrepreneurs and startups? Indian startups और एंटरप्रेन्योर्स के द्वारा के लिए एक लॉन्च किया गया है आत्मनिर्भर भारत ऐप इनोवेशन चैलेंज। वो किन के द्वारा लॉन्च किया गया है? तो वो हमारे माननीय प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा लॉन्च किया गया है आत्मनिर्भर भारत ऐप। ओके, तो ये आपको मेन, इसका मेन ऑब्जेक्टिव है किस तरह से आप सपोर्ट करोगे आत्मनिर्भर ऐप इकोसिस्टम को, और साथ ही साथ ये जो है ministry of electronics and information technology और साथ ही साथ इसका पार्टनरशिप किया गया है अटल इनोवेशन मिशन से, जो ये चैलेंज को या ये इनिशिएटिव को लॉन्च किया है आत्मनिर्भर भारत ऐप इनोवेशन चैलेंज, जो कि चैलेंज है एक इंटरप्रेन्योर्स और स्टार्टअप्स के लिए। Okay, so moving to our next question, mission Vriksharopan, Vriksharopan 2020 ये कैंपेन किस स्टेट के द्वारा लॉन्च किया गया है? तो मिशन वृक्षारोपण जो है वो लॉन्च किया गया है उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा, उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ के द्वारा। और ये जो है लगभग इस कैंपेन में 25 करोड़ सैपलिंग्स को प्लांट किया गया था 5 जुलाई को उत्तर प्रदेश में। और ये ट्री प्लांटेशन जो है आपको किसके ओकेजन में लॉन्च किया गया था? गुरु पूर्णिमा के ओकेजन पे लॉन्च किया गया था। ओके, जो कि हम लोग वृक्ष को अपना गुरु मानते हैं, इसलिए इस इनिशिएटिव को योगी आदित्य जी ने लॉन्च किया था, जिसमें 25 करोड़ सैपलिंग्स को प्लांट किया गया था मिशन वृक्षारोपण 2020 में। Okay, so moving to our next question. Okay, ICMR, ICMR Indian Council of Medical Research ने किसके साथ अपने हाथ ज्वाइन किए हैं? एक वैक्सीन जो बनने वाला है कोवैक्सीन। ओके, इसके लिए किस कंपनी के साथ साठगांठ किया है, अपना हैंड ज्वाइन किया है? ओके, तो that is option number C, that is Bharat Biotech. Bharat Biotech के, के साथ आईसीएमआर ने लॉन्च अपना एक साथ जुड़ा है और किस कोवैक्सीन नाम का एक वैक्सीन बनने वाला है। और इसका उनका आईसीएमआर के डायरेक्टर जो थे आपको बलराम भार्गव, उन्होंने अनाउंस किया है कि ऑलमोस्ट अगस्त 15 तक जब हमारा इंडिपेंडेंस डे आएगा तब तक में एक इंडियन वैक्सीन कोविड नाइन्टीन के लिए लॉन्च कर दी जाएगी और इसके लिए ट्रायल्स वगैरह भी लिए गए हैं। So Our next point is that Tamil Nadu के सीएम जो है, इस बात से याद आया कि तमिलनाडु के सीएम जो है एल ई पलनीसामी ने एक फाउंडेशन स्टोन लाई किया है अरियलूर मेडिकल कॉलेज में। तो कॉलेज का नाम है Ariyalur medical college through video conferencing on seven July. ठीक है, उन्होंने ये फाउंडेशन स्टोन डाला है या लॉन्च किया है इस मेडिकल कॉलेज को। ये ये एक मेडिकल कॉलेज है जो कि चार मेडिकल कॉलेज बनने वाले हैं अभी, कलकुरुची, कांचीपुरम, कुडलोर और अरियलूर में बनने वाले हैं, जिसका अप्रूवल जनवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी को दे दिया गया था। और ये कॉस्ट जो है इसका कॉलेज का और हॉस्पिटल का कॉस्ट लगभग थ्री फोर्टी सेवन करोड़ रुपए का कॉस्ट दिया है, दिया गया है। ओके, तो अभी who is the current attorney general of India, तो इसका मैं डायरेक्ट मैंने आंसर दिया है आपको कि अटॉर्नी जनरल जो है इंडिया के जो है अभी प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद ने उन ट्वेंटी नाइन जुलाई को रीअपॉइंट किया है के के वेणुगोपाल को अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, जिनका आपको स्टार्ट होगा, टेन्योर होगा, स्टार्ट होगा आपको एक जुलाई से स्टार्ट होगा। तो आपको याद रखना है कि अटॉर्नी जनरल जो है इंडिया के वो बन गए हैं आपको K K Venugopal. Okay, so after that is ये क्वेश्चन है कि हाईएस्ट पेड एथलीट जो है 2020 के according to annual Forbes list, Forbes list के द्वारा जो निकाला जाता है कि सबसे हाईएस्ट पेड एथलीट कौन है, तो इस बार के इस 2020 के हाईएस्ट पेड एथलीट कौन बन गए हैं, तो इसका आंसर है आपको option number C, he is Roger Federer. तो रॉजर फेडरर जो है एक स्विस प्रोफेशनल टेनिस प्लेयर है, आप जानते हैं। इसके अलावा मैंने जो ऑप्शन दिया था आपको, ओके, नोवाक जोकोविच भी एक प्रोफेशनल टेनिस प्लेयर है, रोनाल्डो जो है वो एक पुर्तगीज़ प्रोफेशनल फुटबॉलर हैं, और लियोनेल मेसी जो है वो अर्जेंटीना के तरफ से एक प्रोफेशनल फुटबॉलर हैं। ओके, तो ये सब रिचेस्ट मैन का एक लिस्ट है। तो सबसे बड़ा लिस्ट में आते हैं, सबसे ऊपर आते हैं आपको रॉजर फेडरर, ओके, जो कि एक टेनिस प्लेयर हैं। Next question is that the government has given approval to rename the port as Shyama Prasad Mukherjee Port. किस पोर्ट को गवर्नमेंट ने अप्रूवल दिया है कि ये पोर्ट श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट के नाम से जाना जाएगा? तो इसका आंसर है आपको it is answer number B, that is Kolkata port. Kolkata port को आपको चेंज किया गया है, ठीक है, कोलकाता पोर्ट है इसका आंसर। तो कोलकाता पोर्ट को आपको चेंज किया गया है, उनका नाम रखा गया है श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट, जो कि अभी जस्ट अभी लॉन्च किया गया है इस नाम को। Okay, so moving to our next question, which state will develop India's first lichen park? Lichen park, ठीक है, तो मैं आपको बता दूं लाइकन होता क्या है आपको, that is fungi and plus algae. Okay, fungi plus algae. तो फंगी और एल्गी जो है एक साथ रहते हैं एक सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में। तो दोनों जो है, जैसे फंगी जो होता है आप जानते हो वो ऑटोट्रॉप नहीं होता है, वो डिपेंड करता है दूसरे पे खाने के लिए, और एल्गी जो होता है वो ऑटोट्रॉपिक होता है जो कि डिपेंड करता है अपने से वो खाना बना सकता है। तो ये दोनों आपस में रहते हैं सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में, जिसमें दोनों को फ़ायदा होता है। फंगी जो है एल्गी को जगह देता है रहने के लिए, और एल्गी जो है उसके दौरान वो क्या करता है, फंगी को, फंगस को खाना प्रोवाइड करता है, फूड प्रोवाइड करता है फंगस को। ओके, एल्गी का ये काम है, एल्गी करता है फूड प्रोवाइड करता है और फंगस जो है फंगस शेल्टर प्रोवाइड करता है और साथ साथ फंगस के द्वारा ही वो, अ, पानी और मिनरल्स एल्गी तक पहुंचते हैं। तो ये दोनों जो हैं एक साथ सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में रहते हैं, फंगी, फंगस और एल्गी। सो ये जो है लाइकन पार्क जो है इस तरह का, इसे कहते हैं लाइकन, और ये लाइकन पार्क जो है उत्तराखंड फॉरेस्ट डिपार्टमेंट उत्तराखंड में ये बनाया गया है ये park. Okay, first lichen park है उत्तराखंड गवर्नमेंट ने बनाया है। तो सीएम उत्तराखंड के हैं त्रिवेंद्र सिंह रावत और गवर्नर वहाँ के हैं Baby Rani Maurya. Okay, so next question is है, ये है कि इंडिया का MVP most valuable player of award जो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी का विजन द्वारा दिया जाता है वो किसे मिला है? तो वो मिला है आपको रविंद्र जडेजा को। उनको मिला है मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर का award MVP twenty first century का। क्यों? उनका दोनों बैटिंग और फील्डिंग कंट्रीब्यूशन के, और साथ साथ ये बॉलिंग भी करते हैं, एक ऑलराउंडर है तो वो बॉलिंग भी अच्छा करते हैं और टेस्ट में उनका बॉलिंग रिकॉर्ड भी काफ़ी अच्छा है, तो उनको ये अवार्ड मिला है। क्योंकि फील्डिंग तो आप जानते हो, फील्डिंग के मामले में Ravindra Jadeja is the best fielder of India. So उनको दोनों फील्डिंग, बैटिंग और बॉलिंग के लिए एक ऑलराउंड परफॉर्मेंस के लिए सबसे मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर का अवार्ड दिया है ट्वेंटी वन सेंचुरी का विजडन के द्वारा। ओके, तो इस बात से आप ध्यान रखिएगा, बीसीसीआई के प्रेसिडेंट है सौरव गांगुली और बीसीसीआई का हेडक्वार्टर्स है Mumbai. BCCI board of control for cricket in India. Okay, president Sourav Ganguly and headquarters is in Mumbai. So moving to next question. अभी रिसेंटली चाइनीज ने एक क्या किया है, एक न्यू वायरस क्रिएट किया है जो कि एक फ्लू वायरस है चाइना में। उस वायरस का नाम क्या है? तो that virus name is G four swine flu. ये जो है वो पिग से कैरी होते हैं और इसका पोटेंशियल है, ये भी एक, एक रिसर्च के अनुसार ये भी पाया गया है कि इसका पोटेंशियल है, ये भी एक पैंडेमिक का रूप ले सकता है। तो वी हैव टू बी, हम लोग को बहुत ज़्यादा ही आप इसके लिए सतर्क करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा कि इससे हम लोग बचने के लिए करना पड़ेगा। और ये जो है 2009 का H one N one variant है और ये वायरस जो है, इस वायरस का नाम दिया गया है G four E A H one N one और ये जो इसका नाम है जी फोर स्वाइन फ्लू है और ये पिक्स के द्वारा होते हैं। ओके, सो अब किस यूनिवर्सिटी ने डेवलप किया है ऑक्सीजनो, जो कि एक मल्टीपर्पज़ एल्गी बेस्ड रेस्पिरेटर है? मैं इसके बारे में बताऊंगा। ऑक्सीनो जो है वो एक मल्टीपर्पज़ एल्गी बेस्ड रेस्पिरेटर है। ये आपको लॉन्च किया गया है L P U, lovely professional university Chandigarh के द्वारा। ओके, ऑक्सीजन जो है एक एल्गी बेस्ड रेस्पिरेटर है जो कि ऑलमोस्ट 99.3% हार्मफुल गैसेस या पार्टिकुलेट मैटर जो होते हैं हमारे एयर में, उसको साफ करता है और ये जो है बूस्ट करता है ऑक्सीजन को भी, ये ऑक्सीजन को बूस्ट करता है हमारे इन्वायरमेंट में। So this is very great initiative या फिर ग्रेट हमारा डिस्कवरी है ऑक्सीजनो, जो कि एक एल्गी से बना है, एल्गी, एल्गस, एल्गी से बना है, मैंने आपको बताया एल्गी के बारे में, ठीक है। वो लगभग nine nine point three percent जो है हार्मफुल गैसेस को वो मिटा देता है और ऑक्सीजन को भी बूस्ट करता है। तो अगला क्वेश्चन हमारा है, who is taking charge as interim chairman of ICC? ICC के इंट्रीम चेयरमैन कौन बनने वाले हैं? That is Imran Khawaja. Imran Khawaja बनेंगे क्योंकि शशांक मनोहर जो है उन्होंने आईसीसी चेयरमैन के तरफ से अपना इस्तीफा दे दिया है, स्टेप डाउन कर लिया है, इसलिए इमरान ख्वाजा जो है आईसीसी के इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के इंट्रीम चीफ बनेंगे। आईसीसी का हेडक्वार्टर्स है दुबई और वो यूनाइटेड यूएई में पड़ता है वहाँ के, और आईसीसी के सीईओ है मनु साहनी। ओके, सो अगला क्वेश्चन, अगला और या फिर लास्ट में बोल दिया जाए कि मैग्नस कार्लसन जो है उन्होंने डिफीट किया है अनीश गिरी को one lakh fifty thousand Chessable Masters में, जो कि चेस का एक टूर्नामेंट होता है। उन्होंने वॉन किया है, पहला, पहला गेम वॉन किया था और लास्ट का तीन गेम जो ड्रॉ किया था। अनीश गिरी जो है वो ग्रैंड मास्टर बन चुके थे आपको चौदह साल की उम्र में, और Magnus Carlsen is the number one player of chess. तो मैग्नस कार्लसन ने डिफीट कर दिया है अनीश गिरी को। तो पहला गेम ही जीत लिया था मैग्नस कार्लसन ने और बाकी का जो तीन गेम था वो ड्रॉ हो चुका था। तो ये एक काफ़ी अच्छा अचीवमेंट था अनीश गिरी के लिए कि वो मैग्नस कार्लसन से कम्पीट कर सके। So that's all for today. अगर आपको वीडियो पसंद आएगा तो अपने दोस्तों के साथ आप share ज़रूर करिए। Hit the like button and don't forget to subscribe. Subscribe करना बहुत ज़रूरी है और साथ साथ बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर दीजिएगा जिससे आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। इसका pdf लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में जाइए, नीचे डिस्क्रिप्शन में चेकआउट करिए इसका pdf लिंक और वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। और अगर, और आखिरी बात, अगर आपको अच्छा लगे वीडियो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा वीडियो। कमेंट ज़रूर करें, लाइक ज़रूर करें, subscribe करें मेरे चैनल को और share करें अपने दोस्तों के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।